आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप पंजाब नेशनल बैंक की मोबाइल बैंकिंग घर बैठे कैसे एक्टिवेट करेंगे। इसके लिए ना तो आपको ब्रांच विजिट करना पड़ेगा और ना ही आपको पंजाब नेशनल बैंक के एटीएम मशीन पर जाना पड़ेगा। घर बैठे आप मोबाइल बैंकिंग एक्टिवेट करेंगे और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको एक बात ध्यान रखना है कि आपके पास debit card होना चाहिए और debit card का पंजाब नेशनल बैंक पर मैंने काफ़ी सारे वीडियो बना चुके हैं कि कैसे आपको अकाउंट ओपन करना है, कैसे इसकी नेट बैंकिंग एक्टिवेट करना है, कैसे आपको पिन जनरेट करना है ऑनलाइन। अगर वो वीडियो आपको देखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप उस वीडियो को डायरेक्ट जाके देख सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में तक, मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा कि पंजाब नेशनल बैंक की मोबाइल बैंकिंग में कैसे आप registration करेंगे और registration करने के बाद कैसे आप फर्स्ट टाइम लॉगिन कर सकते हो, कैसे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सुपर टेक्नोलॉजी में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। पंजाब नेशनल बैंक की मोबाइल बैंकिंग का इस्तेमाल करने के लिए आपको प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से PNB one mobile app download कर लेना है, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी इसे इंस्टॉल करके ओपन करेंगे। जैसे इसे आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, परमिशन आप अलाउ करेंगे। उसके बाद इस तरीके से स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालना होता है जो आपने नेट बैंकिंग में टाइम पे क्रिएट किया है। अगर आपके पास यूजर आईडी है तो यूजर आईडी डालेंगे। अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर हैं, आपने यूजर आईडी क्रिएट नहीं किया है तो यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा न्यू यूजर का, न्यू यूजर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके सामने registration पेज आ जाएगा, नोट रहेगा। यहाँ कंटिन्यू ऑप्शन पर आप क्लिक करें। यहाँ पर आपके सामने registration मेथड आ जाएगा। फोर स्टेप में आपका registration होगा। देख सकते हैं मोबाइल बैंकिंग सर्विस और आपको मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग दोनों सर्विस चाहिए तो आपको सेकंड ऑप्शन चूज करना है। मोबाइल बैंकिंग सर्विस बस चाहिए तो आपको फर्स्ट ऑप्शन चूज करना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा प्रिफर्ड ऑप्शन कि ऑपरेशन करने के लिए आप इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे, व्यू करना चाहते हैं या फिर आप ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं। अगर व्यू एंड ट्रांजेक्शन दोनों करना चाहते हैं तो सेकंड ऑप्शन चूज करेंगे। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको अकाउंट नंबर डालना होता है। यहाँ पर मैंने अकाउंट नंबर कॉपी करके रखा है, आप मेल पर चेक करेंगे या फिर आपके पासबुक में भी प्रिंट रहता है। उसके बाद यहाँ कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। यहाँ पर आपको उस ओटीपी को डालना है। हमारे नंबर पर ओटीपी आ गया, हमने ओटीपी डाला। उसके बाद यहाँ कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपने debit card की डिटेल डालनी पड़ेगी। देखिए, अगर आपके पास debit card या फिर credit card है, जो भी रहेगा उसका आप यहाँ पर नंबर डालेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने कार्ड का नंबर डालना है और उसके बाद नीचे आना है। यहाँ पर आपको एटीएम पिन मिल जाएगा, तो यहाँ से आप एटीएम का पिन डालेंगे। तो यहाँ पर कार्ड नंबर आप सबसे पहले पूरा फिल करेंगे। कार्ड नंबर डाल देंगे तो यहाँ पर कौन सा कार्ड है आपका, ये उसका नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका debit card वेरीफाई होने के बाद इस तरीके से स्क्रीन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट करना होता है। यहाँ पर आपको साइन इन पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पासवर्ड, दो पासवर्ड मिलेंगे। दोनों पासवर्ड आपको सेट करने होते हैं।
पासवर्ड आपका अल्फा न्यूमेरिक रहेगा, यानी alphabet, numeric number, special character तीनों रहेंगे। आपको ध्यान रखना है कि जो भी आप पासवर्ड सेट करेंगे तो अल्फाबेट में आपका कैपिटल लेटर जरूर होना चाहिए। तो जो पासवर्ड आप साइन इन डालेंगे वही आपको कंफर्म करना है। यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो पासवर्ड आप साइन इन वाला बनाएंगे वो पासवर्ड आपका ट्रांजैक्शन पासवर्ड नहीं होना चाहिए, दोनों में डिफरेंट होना चाहिए, दोनों अलग अलग पासवर्ड होना चाहिए। तो आप यहाँ पर अपना साइन इन पासवर्ड बनाएंगे, उसके बाद ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाएंगे और नीचे आप पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा, आपको यूजर आईडी मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो आपका यूजर आईडी होता है वही आपका कस्टमर आईडी होता है। यहाँ पर मेल पर आप देख सकते हैं कि हमें कस्टमर आईडी मिला हुआ है। अब ये कस्टमर आईडी जो हमारा रहता है वही हमारी यूजर आईडी रहती है। तो यहाँ पर चलिए हम साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालनी है, उसके बाद यहाँ साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप फर्स्ट टाइम जब लॉगिन करेंगे तो आपके नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर हमारे नंबर पर देख सकते हैं आप ओटीपी आ चुका है, ओटीपी डालेंगे, कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एमपिन सेट करना होता है। जब भी आप लॉगिन करेंगे यहाँ पर आपको बार बार पासवर्ड डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्ट आप एमपिन के थ्रू लॉगिन कर लेंगे। फोर डिजिट का आपको एमपिन सेट करना है, उसके बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपका एमपिन भी सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। उसके बाद साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं जब भी आप लॉगिन करेंगे तो आपका नाम रहेगा, नीचे यहाँ पर आपको एमपिन डालना होता है। यहाँ पर जैसे आप एमपिन डालेंगे मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, ओके कर देंगे। इस तरीके से dashboard आपके सामने रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि आप Punjab National Bank की मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सेविंग, Current, Overdraft और डिपॉजिट अकाउंट मिलेगा। जो भी आपका अकाउंट रहेगा यहाँ से उसको मैनेज कर सकते हैं। ट्रांसफर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप किसी को क्विक ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर इंडो नेपाल ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर बेनिफिशियरी ऐड करके आप मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। क्विक ट्रांसफर में केवल आप पच्चीस हजार ट्रांसफर करेंगे और अगर आप बेनिफिशियरी ऐड कर लेते हैं तो आप बीस लाख तक ट्रांसफर कर सकते हैं। यहाँ पर यूपीआई में यहाँ से आप यूपीआई सेटअप कर सकते हैं, बिल पे पर क्लिक करके बिल पेमेंट कर सकते हैं, एम पासबुक पर क्लिक करके यहाँ से आप मिनी स्टेटमेंट पासबुक निकाल सकते हैं, पे बिल्स पर क्लिक करके यहाँ से आप बिल पेमेंट कर सकते हैं। आपको रिचार्ज का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप रिचार्ज वगैरह कर सकते हैं। सर्विसेज का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से credit card, chequebook, MMID, debit card वगैरह आप मैनेज कर सकते हैं। जैसे debit कार्ड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप एक नए debit कार्ड के अप्लाई कर सकते हैं। आप, आपको अपने कार्ड को ब्लॉक करना है तो ब्लॉक कर सकते हैं। ग्रीन पिन जनरेट करना है तो आप अपने debit कार्ड का यहीं से ग्रीन पिन भी जनरेट कर सकते हैं। आपको कोई पेई ऐड करना है यानी आपको बेनिफिशियरी ऐड करना है, नीचे यहाँ पर माई पेई मिल जाएगा। माई पेई पर क्लिक करके यहाँ से आप एक बेनिफिशियरी ऐड कर सकते हैं। विद इन बैंक यानी Punjab National Bank का है तो विद इन बैंक चूज करेंगे, अदर बैंक में है तो अदर बैंक चूज करेंगे या उसके बाद यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ से आप पेई ऐड कर सकते हैं। पेई ऐड जो भी ऐड करेंगे 24 घंटे में या 30 मिनट में आपको अप्रूव हो जाएगा, उसके बाद आप पेमेंट कर सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आप Punjab National Bank की मोबाइल बैंकिंग में रजिस्ट्रेशन करके फर्स्ट टाइम लॉगिन कर सकते हैं और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहां भी मैसेज कर सकते हैं Nilesh zero nine four. Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।